चश्मा में दर्शकों आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ राशिद ज़हीर। भारतीय जनता पार्टी की बातें जुमला जुमला रह जाती हैं। इस बात की बानगी आपको मध्य प्रदेश के चुनाव में बताने जा रहा हूं। क्या है, आपने सुना था युवाओं के हाथों में भारत की तकदीर लगा दे देंगे, युवाओं को आगे करेंगे और टिकट नहीं देंगे, एक परिवार में एक को देंगे, इतने साल की उम्र का मंत्री नहीं बनेगा और संतरी नहीं बनेगा। सारी बातें याद हैं। अब हुआ यूं है, बुजुर्गवार बुजुर्ग लोगों को मध्य प्रदेश में टिकट दे दिया तीस प्रतिशत। अभी तो तीन ही लिस्ट जारी हुई है। उन्यासी लोगों में से तीस प्रतिशत लोगों को कौन है जो बुजुर्ग हैं, पिछहत्तर साल के हैं, उनको टिकट दे दिया। मकसद और मंशा जीतना है चुनाव। दो हज़ार चौबीस की उस ज़मीन को तैयार करके रखना है मोदी जी के लिए। उसमें बूढ़ा हो, साठ साल का हो, सत्तर साल का हो, अरे पिछहत्तर साल का भी क्यों ना हो साहब, टिकट दे दो, पर जीतना चाहिए। अब देखिए आप खबर देखें, बात युवाओं को आगे लाने की, तवज्जो साठ प्लस को, तवज्जो साठ प्लस को, साठ नहीं सत्तर प्लस को भी। बीजेपी में उन्यासी में से तेईस टिकट वरिष्ठ नेताओं को दिए गए, पिछहत्तर साल के जगन्नाथ को भी उम्मीदवार बनाया है। अखबार देखिए, इसमें लिखा है कि बीजेपी ने मध्य प्रदेश में चुनाव प्रत्याशियों की तीन सूचियां उन्यासी टिकट दे दिए हैं। इसमें तीस प्रतिशत टिकट उन लोगों को दिए हैं जिनकी उम्र साठ साल या उससे भी अधिक है। ये अनुपात पिछली बार से भी ज़्यादा, दो हज़ार अठारह से भी ज़्यादा है। ऐसे में भाजपा की युवाओं को ज़्यादा मौके देने की बात पर सवाल उठ रहे हैं। राजनीतिक विश्लेषकों का कहना है कि पार्टी हर हाल में चुनाव जीतना चाहती है, कोई रिस्क नहीं लेना चाहती, बूढ़े भी ले आओ, केवल जिताऊ उम्मीदवार ही क्राइटेरिया है। यही वजह है कि वरिष्ठ नेताओं को वापसी वापस मैदान में लाया जा रहा है। युवाओं की बात करें तो उन्यासी में से सत्रह टिकट ही दिए हैं, सिर्फ जवानों को सत्रह टिकट दिए हैं अभी तक। चलिए, मुझे जवान की बात जब याद आती तो हालिया का वो अजीम प्रेमजी यूनिवर्सिटी का डाटा याद आ जाता है जो आपको गोदी मीडिया ने बताया नहीं है, हम जैसे पत्रकार आपको बता रहे हैं। देश में पच्चीस साल के नौजवान चालीस बयालीस फीसद से ज़्यादा बेरोजगार पाए गए हैं। पच्चीस साल का जवान खून, जिस जवान की बात करते हैं ना प्रधानमंत्री जी और भारतीय जनता पार्टी के नेता, और आप भी कहते हैं अरे यार कमाल कर दिया, ऐसी बातें निकलती हैं मुंह से जैसे गीता के श्लोक, वाह, ऐसी तो बात सोचते हैं ना, लेकिन ऐसा है नहीं। पच्चीस साल के बेरोजगार जो नौजवान जो हैं बयालीस परसेंट तक बेरोजगार हैं, लेकिन यहाँ पिछहत्तर साल के, ये तस्वीर देखिए, भाजपा के सबसे उम्र दराज उम्मीदवार जो अभी बताया था मैंने पचहत्तर के बाद। जगन्नाथ सिंह रघुवंशी चंदेरी, इनके बारे में लिख दिया है कि इतना ही नहीं, पिछहत्तर साल के जगन्नाथ सिंह रघुवंशी को बीजेपी ने चंदेरी से उम्मीदवार बनाया है। ऐसे में बीजेपी में उम्र का कोई टिक पैमाना टिकट वितरण में नहीं रखा गया है। जो पैंसठ के पार के हैं वो भी इस उम्मीद से है कि पचहत्तर साल वालों को टिकट मिल सकता है, तो वो पूरी ताकत से दावेदारी। उन्होंने सोचा पैंसठ साल वालों ने कि यार जब इनको टिकट मिल रहा तो हमें क्यों नहीं मिल सकता, वो भी लाइन में लगे हुए हैं, वरना साठ साल का मामला बता दिया गया था। आगे लिखता है दर्शकों अखबार, वो लिस्ट है ये, पहली सूची में साठ साल से ज़्यादा उम्र के भाजपा प्रत्याशी, इसमें इनकी योग्यता, हमारे पढ़ाई लिखाई वो भी बताई गई है, वो बताऊंगा, एक पांचवी पास भी है। चंदेरी से तो बताई दिया पचहत्तर साल के हैं, ये पीजी हैं। फिर 69 के आ गए मधु वर्मा, 69 के आगे अड़सठ, सड़सठ, चौंसठ, चौंसठ। ये जो कालू सिंह ठाकुर है, यहाँ पर आके मेरी नज़र टिक गई साहब, ये धर्मपुरी से लड़ने जा रहे हैं, चौंसठ साल के हैं, पांचवी पास हैं, है ना। अब आ जाइए दूसरी लिस्ट देख लीजिए, इसके अंदर इकहत्तर साल के हैं, श्योपुर से कौन, दुर्गा लाल विजय। फिर 69 से सड़सठ, छियासठ, पैंसठ, ये चीज़ें हैं। ग्यारहवीं क्लास का भी है एक नत्थन शाह जुन्नार देव से। तो ये हालात हैं साहब। अब आपको जवान लोगों के हाथ में देश की बागडोर देनी है या फिर वो जुमले ही हैं। जब बात जीत की आएगी तो हम नहीं देखेंगे जात पात धर्म पंथ उम्र कुछ नहीं देखेंगे, हमें जिताऊ कैंडिडेट चाहिए। और कोई अगर हमारी बराबर का आ रहा है समकक्ष और उसका वजूद बढ़ता जा रहा है, उसको साइड में करना है, ऐसा लग रहा है। अब एक बात बताइए, बहत्तर तिहत्तर के प्रधानमंत्री जी हो गए शायद, पाँच साल और हो जाएंगे, पिचहत्तर के बाद तो छोड़ेंगे ना गद्दी अगर आ गई सरकार। क्या पिचहत्तर के बाद जब अब आ जाएंगे दो हज़ार उनतीस तक अगर आ गए, मैं तो कह रहा हूँ ना, अगर आ गए दो हज़ार उनतीस के बाद कौन बनेगा? हिम्मत है किसी की Modi जी के सामने बोल जाए कोई? दो हज़ार सैंतालीस तक का प्लान आपके सामने रख रहे हैं वो। कहीं ये बात आए कि साहब मैं इस बार छोड़ दूंगा, युवाओं को मौका दूंगा, तीन बार चीफ मिनिस्टर बन गए आप, दो बार प्रधानमंत्री बन गए आप, और आगे भी एक दो बार आपका ही बनने का इरादा है, तीन बार भी बनने का इरादा हो सकता है। तो फिर वो जो बात की जा रही है युवाओं को आगे बढ़ने दो, कितने के हो गए साहब आडवाणी जी, और ये इन्हें मार्ग मार्गदर्शक मंडल में डाल दो। अरे मुरली मनोहर जैसा काबिल आदमी आपको मिल पाएगा साहब, बताइए। लेकिन दर्शकों, यहाँ काबिलियत मायने नहीं रखती है। अपने हिसाब से पार्टी के लॉ एंड ऑर्डर तो हम बनाएंगे ही। अब सत्ता चूंकि हमारे हाथ में है तो देश के भी बना देंगे। अभी मुझे याद आ जाता है वो कानून जो केजरीवाल बड़े अपनी बगले पीट रहे थे, अब कंधों को सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया था कि नहीं वो एलजी को ज़्यादा ताकत नहीं आपको ही है, ले आए वहाँ से कानून बनाकर, विधेयक पास करा दिया था। कर लीजिए, अब क्या करेंगे आप।
तो दर्शकों, ये चीज़ें हैं ना जुमलों में रह जाती हैं और आप भी खुश हो जाते हैं, मैं भी खुश हो जाता हूँ। लेकिन अगर जुमलों से ज़िंदगी चलती तो महबूब तो अपनी महबूबा से कहता है ना, चांद तारे के <laughs> आसमान के तारे तोड़ लाऊंगा, फिर बाद में झगड़े होते हैं रोटियों पर <laughs> काम ना करने पर। तो ये जुमले होते हैं, इससे आपको और मुझे बाहर निकलने की ज़रूरत है नहीं। आपको खबर कैसी लगी अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। नेक्स्ट टाइम मैं किसी खबर के साथ आता हूँ। जय हिंद।